हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart cg update YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट देखने वाले हैं। पुलिस भर्ती के लिए फॉर्म जल्दी भर रहे हैं, आप लोगों को समय बिल्कुल कम है। और इस वीडियो में और भी जो अपडेट देखेंगे जो इस प्रकार हैं कि नई भर्तियों के लिए और आपको जो है इंतज़ार करना पड़ेगा। और ये जो है किस संस्था ने ये बात कही है, इसके अलावा जो है नया विज्ञापन कब जारी होगा ये विभाग को भी पता नहीं है, संस्थाओं को भी, परीक्षा लेने वाली संस्थाओं को भी पता नहीं है। बहुत सारी जो भर्तियां वर्तमान में चल रही हैं वो भी अटक चुकी हैं। इसके बारे में पूरा डिटेल इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके काम के वीडियो लेटेस्ट टाइम पर अपलोड होते रहते हैं। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी आगे वीडियोज़ अपलोड की जाए तो आप तक तुरंत नोटिफिकेशन चला जाए। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप बात करते हैं पुलिस भर्ती से संबंधित। तो यहाँ पर आवे ये देख सकते हैं कि पुलिस भर्ती के लिए जो भर्तियाँ व्यापम के द्वारा जिसका एग्ज़ाम होना है उसमें साठ हज़ार से ज़्यादा कैंडिडेट ने फॉर्म भर चुका है। और आज यानी कि 16 अक्टूबर को, यहाँ पर आप देख सकते हैं 16 अक्टूबर को इसका अंतिम तिथि है, आज ही लास्ट डेट है। आज जो है आप लोगों को इसके लिए फॉर्म फिलअप कर देना है अनिवार्य रूप से, अन्यथा आप लोग जो है परीक्षा के रेस से बाहर हो जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं पुलिस विभाग में सूबेदार, उप निरीक्षक एवं प्लाटून कमांडर के 975 पदों पर भर्तियां होनी है, जिसके लिए 6 नवंबर को लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी। ये जो लिखित परीक्षा है प्रारंभिक परीक्षा है और इसको जो है दिलाना अनिवार्य है। इसके लिए जो शारीरिक नापजोख और डॉक्यूमेंट जो चेक हुआ था उसमें जो पात्र अभ्यर्थी थे उनको इस परीक्षा में बैठने की अनुमति दी गई है। उनका लिस्ट जारी करके इस परीक्षा में फॉर्म भरने के लिए कहा गया है, जो कि व्यापम के द्वारा भरा जाएगा। आज इसका लास्ट डेट है 16 अक्टूबर और इसके आधार पर देख, देख सकते हैं सत्तर हज़ार सात सौ इकतालीस युवा लिखित परीक्षा के लिए पात्र माने गए हैं, जिसमें से साठ हज़ार से अधिक छात्रों ने जो है आवेदन कर लिया है। लेकिन अभी भी देख सकते हैं कि लगभग दस हज़ार जो है इसके लिए आवेदन नहीं किए गए हैं, दस हज़ार युवाओं के द्वारा, दस हज़ार अभ्यर्थियों के द्वारा। तो आज अंतिम तिथि है, जल्दी से इसके लिए फॉर्म फिलअप कर दें। इसके लिए आप देख सकते हैं कि इसका एग्ज़ाम जो है राज्य के संभागीय मुख्यालयों में होगा, रायपुर, दुर्ग, अंबिकापुर, जगदलपुर और बिलासपुर में। तीन सौ अंकों की परीक्षा होगी। छः नवंबर को एग्ज़ाम होगा। दो जो है इसमें सौ सवाल पूछे जाएंगे और प्रत्येक सवाल के लिए तीन नंबर यहाँ पर दिए जाएंगे। इसका जो एडमिट कार्ड है वो 28 अक्टूबर को जारी होगा। जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आती है आप लोगों को इसके लिए जानकारी दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जो और भी जो नए अपडेट हैं उनके बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस रोस्टर से जारी होंगे नतीजे, उलझा हुआ है पीएससी, राज्य सरकार से पूछा क्या करें। तो ये भी उलझन में है पीएससी भी कि अब आगे क्या किया जाए, क्योंकि आरक्षण की जो नई नीति है उसमें सारे विभाग जो है उलझ चुके हैं और सारी जो संस्थाएं परीक्षा लेने वाली, इवन पीएससी और व्यापम की भी बात करें तो सभी उलझे हुए हैं। जो करंट में जो भर्तियां चल रही हैं वो भी फंसी हुई हैं। राज्य सेवा परीक्षा जो 2021 के रिजल्ट आने वाले थे उसमें अब अभी जो है देर लगेगी, ये यहाँ पर बताया गया है और नई भर्ती के लिए और भी इंतज़ार करना पड़ेगा।
ठीक है, इन सब के बीच एक संशय का ये मामला है कि 26 नवंबर को जो राज्य सेवा परीक्षा के लिए विज्ञापन जारी होता है वो तय समय पर यानी कि 26 नवंबर को उसका विज्ञापन जारी हो पाएगा कि नहीं, इस पर भी जो है अब संशय जो है जाहिर होने लगा है। नए विज्ञापन कब जारी होंगे इस ये अभी तय नहीं है। आयोग की ओर से अभी हर अभी हर साल जो है अक्टूबर नवंबर में राज्य सेवा की नई भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किए जाते हैं। पीएससी, इसके लिए पीएससी ने भी तैयारी की थी, लेकिन सभी विभागों में सभी विभागों से प्रस्ताव भी मंगाए गए थे, कुछ विभाग बचे हुए थे। यहाँ पर देख सकते हैं इस, इस बार लगभग 200 से ज़्यादा पदों पर जो है भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जा सकता है और 190 पदों के लिए जो है प्रस्ताव आ चुके हैं, कुछ विभाग बचे हुए हैं और जल्द ही 200 से ज़्यादा पदों के लिए आपको विज्ञापन देखने को मिल सकता है। लेकिन ये विज्ञापन कब तक आएगा इसमें थोड़ा सा संशय अभी है। ठीक है, इसके बाद देखेंगे कि इंटरव्यू के बाद अभी भी नतीजे जो है जारी नहीं किए गए हैं। ये अपडेट मैं पहले ही दे चुका हूँ। इंटरव्यू राज्य सेवा परीक्षा 2021 के लिए हो चुका है, लेकिन जो है नतीजे घोषित नहीं किए गए हैं। ये कहा जा रहा है कि हो सकता है कि ये इंटरव्यू परीक्षा की जो मेरिट लिस्ट है वो बदली जाएगी आरक्षण रोस्टर के बदले जाने के हिसाब से, और इंटरव्यू फिर से आपको देखने को मिल सकता है। वन सेवा भर्ती परीक्षा में भी 635 लोगों की जो है नियुक्ति यहाँ पर अटकी हुई है और 211 पदों पर यहाँ भर्तियाँ होनी हैं, जिसके आधार पर 635 उम्मीदवारों का साक्षात्कार होना है, जो कि अब अटक चुका है और इसके लिए जल्द ही जो है नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा, पर थोड़ी सी देर इसके लिए लग सकती है। तो इस प्रकार देखेंगे कि अंठावन प्रतिशत के आरक्षण के हिसाब से सारी चीज़ें चल रही थी, लेकिन जब से हाई कोर्ट का फैसला आया है कि 50 परसेंट से ज़्यादा आरक्षण नहीं होना चाहिए, तो सभी जो है विज्ञापनों में या सभी जो भर्तियां चल रही हैं उसमें 50 प्रतिशत आरक्षण रोस्टर के हिसाब से चीज़ों को सेट करने में अभी समय लग रहा है और बहुत ही जल्द इसका निराकरण कर लिया जाएगा। लेकिन फ़िलहाल की जानकारी अभी यही है कि नए विज्ञापन के लिए इंतज़ार करना पड़ेगा आप लोगों को, और जैसे ही कोई अपडेट आती है आप लोगों तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को प्रेस करके ज़रूर रख लीजिएगा। ठीक है, आज की जानकारी यहीं तक थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।